इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर में पोस्ट निकली हैं। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर आता है आईटीबीपी और Indo Tibetan border police force, उसके अंदर वैकेंसी निकली है कांस्टेबल ट्रेड्समैन की। उसमें क्या है, टेलर, गार्डनर, कोबलर, सफाई कर्मचारी, बार्बर की वैकेंसी निकली है, जिसमें अप्लाई कर सकते हैं इंडियन सिटीजन, मेल फीमेल दोनों। और इंडियन सिटीजन के साथ साथ इसमें नेपाल भूटान के सिटीजन हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। ये जो वैकेंसी है ग्रुप सी की वैकेंसी है, नॉन गजटेड वैकेंसी है, ठीक है जी, और नॉन मिनिस्ट्रियल है। अब इसमें क्या है, आपको कैसे भरना है, आपको ऑनलाइन मोड से फॉर्म भरना है। एप्लीकेशन फॉर्म जमा कराने की लास्ट डेट जो रहेगी जो वो रहेगी 22 दिसंबर 2022 तक आप अप्लाई कर सकते हो। और ये फॉर्म जो शुरू हुए थे 23 नवंबर से शुरू हुए थे। आप जितना जल्दी भर लेंगे उतना जल्दी आप भर सकते हो। और पोस्ट जो है वो रोस्टर बेसिस पे हैं। पहले टे, इसमें टेलर की 18 वैकेंसी है और कांस्टेबल की, गार्डनर की 16 वैकेंसी है, कोबलर की इक्कीस इकतीस वैकेंसी है, सफाई कर्मचारी की 78 वैकेंसी है, कांस्टेबल वॉशरमैन की 89 वैकेंसी है और बार्बर की 55 वैकेंसीज हैं। अब इसमें क्या है, 10% इसमें वैकेंसी रिजर्व है एक्स सर्विसमैन के लिए। अब पे स्केल इसमें रहेगा आपका इक्कीस सात सौ से लेके उनहत्तर हज़ार सौ तक का seventh P C C P C में। इसका मतलब ये है कि आपकी ग्रोस सैलरी चालीस हज़ार से ज़्यादा बन जाएगी इसमें आपकी। उसमें आपके बेसिक के अलावा इक्कीस हज़ार सात सौ आपका, अगर इसमें इसके साथ साथ आपको क्या मिलेगा, बेसिक के अलावा आपको डीए मिलेगा, राशन मनी अलाउंस मिलेगा, स्पेशल कंपनसेटरी अलाउंस मिलेगा। अगर आप कहीं हार्ड एरिया में पोस्ट होते हो तो फ्री रहने के लिए जगह मिलेगी, एचआरए मिलेगा, ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा, लीव एलटीसी मिलेगी कहीं जाने के लिए, फ्री मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलेंगी और अदर इस तरह के अलाउंसेज आपको और मिलेंगे, ठीक है जी। एनपीएस मिलेगा इसमें, आपको ओल्ड पेंशन नहीं मिलेगी, पहले इसमें मेंशन कर रहे हैं ये। आपके पास टेंथ होनी चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए, टेलर, गार्डनर, कोबलर के लिए। कहीं से आपको आईटीआई का सर्टिफिकेट है, आपके पास वोकेशनल सर्टिफिकेट है तो बहुत ही अच्छी बात है, और आपको काम का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सफाई कर्मचारी के लिए आपके पास टेंथ होनी चाहिए। Cut off date for age and relaxation, आपकी जो एज है वो कैलकुलेट की जाएगी 22 दिसंबर के बेसिस पे। तब तक आपकी एज 18 से 23 के बीच में होनी चाहिए, उससे ज़्यादा या कम नहीं होनी चाहिए। अगर आप किसी पर्टिकुलर कैटेगरी में आते हैं S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस में, तो आपको गवर्नमेंट के जो रूल अप्लीकेबल हैं उसके हिसाब से आपको आपके रिजर्वेशन का बेनिफिट आपको मिलेगा। एस सी एस टी को 5 साल की छूट है, ओ बी सी को 3 साल की छूट है। इस तरह से सबको अपनी अपनी, जिनके फादर किल्ड हुए हैं 84 में उनको अलग से छूट मिली है, ठीक है। और फिजिकल स्टैंडर्ड यही है कि आपकी हाइट एक सौ एक सौ सड़सठ से लेके एक सौ सड़सठ पॉइंट फाइव आपकी मेल की हाइट होनी चाहिए, फीमेल की एक सौ सत्तावन होनी चाहिए। गोरखा के लिए एक सौ पैंसठ हाइट मांगी है। और जो चेस्ट है एटी एटी फाइव मेन के मेल के लिए, फीमेल के लिए नहीं है, चेस्ट की होती है। ठीक है जी। शेड्यूल कास्ट के और शेड्यूल ट्राइब के लिए एक सौ बासठ पॉइंट पाँच है और डेढ़ सौ फीमेल के लिए इसमें है। सफाई सफाई कर्मचारी के लिए, वाशरमैन के लिए, बार्बर के लिए, इनके लिए एक सौ सत्तर। ये जो मांगी है, ये जो टेलर, गार्डनर और कोबलर के लिए एक सौ सड़सठ भी चली जाएगी, एक इंच कम भी चली जाएगी। और लेकिन सफाई कर्मचारी, वॉशरमैन और बार्बर के लिए एक सौ सत्तर होनी चाहिए और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन। और जो यहाँ से आते हैं गोरखा, गढ़वाली, कुमाऊनी, डोगरा, मराठा, इनके लिए एक सौ पैंसठ होनी चाहिए और बिलोंगिंग टू शेड्यूल ट्राइब एक सौ बासठ पॉइंट पाँच होनी चाहिए। नॉर्थ हिल के लिए एक सौ, फिर जो आते हैं अरुणाचल, मणिपुर, इनके लिए एक सौ साठ होनी चाहिए, फीमेल के लिए एक सौ सैंतालीस होनी चाहिए। ठीक है जी। वेट हाइट के अकॉर्डिंग होना चाहिए और विजुअल जो आपकी आई साइट एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। टैटू नहीं होना चाहिए किसी तरह का, अगर टैटू है तो परमिजिबल लिमिट में आपके पास टैटू होना चाहिए, ऐसा हेट टैटू आपके पास उस पर नहीं होना चाहिए। फॉर्म भरते टाइम सौ रुपये की फ़ीस होनी चाहिए जो आपको जमा करानी, फ़ीस रिफंड नहीं होगी। जो candidate schedule tribe, schedule caste और फीमेल है, एक्स सर्विस मैन, उनके लिए फ़ीस नहीं लगेगी। सिलेक्शन क्या रहेगा? सिलेक्शन की प्रोसेस वही रहेगी, पहले आपका फिजिकल होगा, फिर टेस्ट होगा, फिर उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा, फिर टेस्ट का जो रिटर्न का जो एग्ज़ाम आएगा, फिर मेडिकल होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा। फिजिकल में क्या रहेगा, सोलह सौ सोलह सौ मीटर की रेस आपको साढ़े सात मिनट में पूरी करनी है और लॉन्ग जंप आपको जो करना है ग्यारह मिनट फीट का करना है, हाई जंप साढ़े तीन फीट का करना है, तीन चांस इसके दिए जाएंगे। फीमेल के लिए आठ सौ मीटर चार मिनट साढ़े चार मिनट पैंतालीस सेकंड में पूरी करनी है। नौ फीट इनको लॉन्ग जंप चाहिए फीमेल के लिए और three feet high jump female को करना है। आपका जो एग्ज़ाम होगा, रिटन टेस्ट होगा वो फिफ्टी मार्क्स का होगा, जिसमें मल् फिफ्टी क्वेश्चंस जिसमें रहेंगे, मल्टीपल टाइप उसके क्वेश्चन, जिसमें क्या क्या आएगा। जनरल अवेयरनेस रहेगी पंद्रह नंबर की, जनरल एलिमेंट्री मैथ रहेगा आपका दस नंबर का, और एनालिटिकल जो रीजनिंग जो रहेगी वो पंद्रह नंबर की रहेगी, बेसिक हिंदी इंग्लिश दस नंबर की रहेगी। एक घंटे का टेस्ट रहेगा और उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। हाँ, कट ऑफ आपके मिनिमम मार्क्स अठारह मार्क्स तो general E W S ex serviceman के आने चाहिए, S C S T O B C के सत्रह मार्क्स मिनिमम आने चाहिए सिलेक्शन के लिए।
फिर जिस आप मान लो जिस तरह का आपका काम है उस तरह की नॉलेज के भी पचास नंबर का टेस्ट होगा, टोटल सौ नंबर का टेस्ट होगा। जैसे मान लो गार्डनर है तो गार्डनर से रिलेटेड उससे पूछे जाएंगे, प्लांट व्लांट से, ग्राफ्टिंग व्राफ्टिंग से रिलेटेड, कोबलर है तो उससे रिलेटेड, सफाई कर्मचारी को उससे रिलेटेड। पचास नंबर का मतलब जनरल टेस्ट होगा, पचास नंबर का आपका स्पेशल जो पर्टिकुलर जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हो स्पेसिफिकेशन के लिए उसके लिए टेस्ट होगा। फिर आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, उसके बाद आपका मेडिकल होगा, फिर आपका फाइनल, आपकी मेडिकल के बाद आपकी मेडिकल रिव्यू के बाद आपकी फाइनल लिस्ट बनेगी, फिर आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है जी। अगर आपकी फिर इसके अलावा अगर कोई क्वेरी है आपको इसमें फॉर्म फिल करने में तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं, मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। इस वीडियो में इतना ही। Thanks, have a nice day.